बच्चों नमस्कार, Gyansindhu Coaching Classes में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। संस्कृत कक्षा बारह की है, ये दसवां पार्ट है। इसके पहले नौ पार्ट हम दे चुके हैं। नवो भाग देखिए, फिर ये दसवां भाग देखिए। चन्द्रापीड कथा आपकी दस भागों में ही 2021 के लिए हमने ख़त्म कर दी है, यानी यह अंतिम भाग है। अब आपको इसका अनुवाद नहीं पढ़ना है। आज यहाँ तक आपका पढ़ाएंगे हम, जो अंत में जहाँ तक तीस परसेंट घटा के, ठीक है, तीस परसेंट घटा दिया गया है, ठीक। तो यहाँ तक हम आपको पढ़ाएंगे निर्गतायाम च केयूरकः, यहाँ तक, ठीक है। यहाँ से आपको ये वाला नहीं पढ़ना है, ये वाला इसके बाद का जितना भी है आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो बच्चों देखिए, एक एक मीनिंग देखिएगा, और प्लेलिस्ट में मेरी सारी वीडियो पड़े हुए हैं। संस्कृत चन्द्रापीड कथा की प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप वहां जाकर देख लीजिए। केयूरकः पुरः सप्रश्रयम उपविश्य अब्रवीत। तो केयूरकः का मतलब है केयूरक, पुरः का मतलब है सामने, सप्रश्रयम माने प्रश्रय के साथ, और प्रश्रय का मतलब होता विनय, और विनय का मतलब विनम्रता। तो सप्रश्रयम अर्थात विनम्रता पूर्वक, उपविश्य माने बैठकर, अब्रवीत माने कहा या बोला। क्या बोला? देव, हे देव, किम विज्ञापयामि, क्या निवेदन करूं। किम विज्ञापयामि, क्या निवेदन करूं। विज्ञापयामि माने निवेदन करूं। ना अस्ति मयि संदेश लवो अपि देव्याः कादम्बर्याः महाश्वेतायाः वा। ना माने नहीं, अस्ति माने है, संदेश लवो अपि, संदोष संदेश लवो लव, लव माने थोड़ा, लवः माने थोड़ा, संदेश लवः अपि, लवः माने थोड़ा भी, ठीक है, थोड़ा भी संदेश, लवो अपि सं, थोड़ा भी संदेश, मई माने मेरे द्वारा, देव्याः कादम्बर्याः राजकुमारी कादम्बरी, महाश्वेतायाः वा अथवा महाश्वेता का तनिक भी संदेश मेरे पास नहीं है, थोड़ा सा भी संदेश मेरे पास नहीं है, ठीक है। नास्ति नहीं है, मई माने मेरे पास, संदेश लवो अपि, लवो अपि का मतलब है थोड़ा सा भी, लव माने थोड़ा, थोड़ा सा भी, अपि माने भी, देव्याः कादम्बर्याः देवी कादम्बरी, महाश्वेतायाः वा अथवा महाश्वेता का मेरे पास थोड़ा सा भी संदेश नहीं है। यद यदा एव, यदैव, ठीक है, यदैव कैसे बनता है? यदा एव, तो यदा एव, जैसे ही, यदा एव माने जैसे ही, पत्रलेखां मेघनादाय समर्प्य, पत्रलेखा को, पत्रलेखा को मेघनादाय, मेघनाद को, मेघनाद के लिए या मेघनाद को समर्प्य माने सौंप कर, जैसे ही मेघनाद के लिए पत्रलेखा को सौंप कर, यदैव माने जैसे ही, पत्रलेखा माने पत्रलेखा को, और मेघनादाय समर्प्य मेघनाद के लिए सौंप कर, प्रतिनिवृत्य, प्रतिनिवृत्य, और प्रतिनिवृत्य का मतलब क्या होता है? वापस आकर, प्रतिनिवृत्त माने वापस आकर, मया माने मेरे द्वारा, मेरे द्वारा वापस आकर के अयम देवस्य, अयम देवस्य, अयम माने यह, देवस्य माने हे देव, हे राजकुमार, उज्जैनीम गमन वृत्तांतः, उज्जैनी गमन वृत्तांतः अर्थात उज्जैनी गमन का मतलब होता है उज्जैनी जाने के, गमन वृत्तांतः माने जाने के, समा वृत्तांतः माने समाचार, निवेदितः माने निवेदित किया, प्रतिनिवृत्ता मया मेरे द्वारा वापस लौट कर या वापस आकर, ठीक है, प्रतिनिवृत्त निवृत्ति मया मेरे द्वारा वापस लौटकर, अयम माने यह, देवस्य माने देव के, उज्जैनीम नग गमनम वृत्तांतम उज्जैनी को जाने के यह समाचार निवेदित, निवेदिता निवेदित किया, तदैव माने वैसे ही, ऊर्ध्वम माने ऊपर, विलोक्य माने देखकर, यानी जैसे ही उसने मेघनाद के लिए पत्रलेखा को सौंप कर मेरे द्वारा वापस आकर आपके उज्जैनी जाने के यह समाचार निवेदित किया, तदैव माने वैसे ही, ऊर्ध्वम माने ऊपर, विलोक्य माने देखकर, दीर्घम माने लंबी, उष्णम माने गर्म, चा माने और, निःश्वस्य माने श्वास लेकर के, सनिर्वेदम माने दुख के साथ, सनिर्वेद, निर्वेद माने क्या होता है? दुख, तो दुख के साथ उत्थाय माने उठ खड़ी हुई, ठीक है, उत्थाय माने उठकर, उत्थाय माने उठकर, महाश्वेता पुनः, महाश्वेता पुनः, महाश्वेता पुनः तपसे माने तप करने के लिए, स्वयमेव स्वयं के, आश्रमम आश्रम को, अभजत माने चली गई, स्वयं के आश्रम को चली गई। एक बार फिर से देखिए, तदैव माने वैसे ही, ऊर्ध्वम विलोक के ऊपर देख करके, दीर्घम उष्णम लंबी गर्म च निश्वस्य सांस लेकर के, सनिर्वेदम बड़े दुख के साथ, उत्थाय माने उठ करके, महाश्वेता पुनः तपसे स्वयमेव, महाश्वेता पुनः तपसे माने तप के लिए, स्वयमेव माने स्वयं के, आश्रम माने आश्रम को, अभजत माने चली गई, देव्यपि माने देवी भी, देव्य देवी अपि देवी भी, कादम्बरी देवी कादम्बरी भी, झटिति, झटित माने झट से या फिर शीघ्रता से, देवी कादम्बरी भी शीघ्र ही द्रुघणेनेव, द्रुघ द्रुघ मान क्या होता है? द्रुघणेव द्रुघणे द्रुघणेन एव, और द्रुघणेन का मतलब होता है हथौड़ा, ठीक है? द्रुघणेन एव, हथौड़े से ही, ठीक है? द्रुघणेन एव, हथौड़े से अभिहिता, ठीक है? अभिहिता, द्रुघणेन एव अभिहिता मतलब हथौड़े से मारी हुई सी निवारित, निवारित माने निषिद्ध करके, हटा करके, निवारित माने हटा करके, अशेष परिजन, अशेष माने समस्त प्रवेश, परिजन प्रवेशाह, सभी परिजनों का प्रवेश निषिद्ध कर, निवारित माने रोक कर या निषिद्ध कर, अशेष परिजन प्रवेशा, समस्त सेवकों का प्रवेश निवेश निवे, प्रवेश जो है क्या करके, निषिद्ध करके, शयनीय माने शैया पर या बिस्तर पर, निपत्य माने गिरकर, उत्तरीय वाससा, उत्तरीय वाससा का मतलब क्या होता है? उत्तरीय वस्त्र, जिसको हम दुपट्टा बोलते हैं, आंचल बोल सकते हैं। तो उत्तरीय वाससा माने <clears throat> उत्तरीय वस्त्र से, उत्तमांगम माने अपने मुख को, उत्तम अंग, सबसे उत्तम अंग कौन कहा गया है? मुख। तो उत्तम अंग मतलब ऊंचे वाला मुख, ठीक है। उत्तरीय वाससा, उत्तरीय वस्त्र से उत्तमांगमम, अपने मुख को अवगुंठ्य माने ढक करके या घूंघट बना करके, अवगुंठ्य माने ढक करके, सकलम एव माने संपूर्ण, तम माने उस दिवसम माने दिवस को, आस्थात माने पड़ी रही, उस संपूर्ण दिवस भर वह पड़ी रही, ठीक है। मुख ढक करके संपूर्ण दिवस भर वह पड़ी रही, ठीक। देखो प्रश्नोत्तर ले लो। गद्यांश की पुस्तक का नाम और लेखक का नाम है, तो गद्यांश के लेखक कौन हैं? बाणभट्ट हैं, और पुस्तक क्या है? चन्द्रापीड कथा है। ना अस्ति मयि संदेश लवो अपि देव्याः कादम्बर्याः महाश्वेता वा। मैंने बताया था आपको, ना अस्ति नहीं है, मई माने मेरे पास, संदेशः लवो अपि, लवः अपि, लवः अब मतलब थोड़ा सा भी, देव्याः कादम्बर्या देवी कादम्बरी महाश्वेतायाः वा और अथवा महाश्वेता का, मेरे पास कुछ भी संदेश नहीं है। कह अब्रवीत, ये वाली बात किसने कही थी? ठीक, तो केयूरकः अब्रवीत। पत्रलेखां कस्मै समर्पिता, पत्रलेखा मेघनादाय समर्पिता, यानी पत्रलेखा को किसको दिया? महाश्वेता पुनः कुत्र अगच्छत, महाश्वेता पुनः आश्रमम् अगच्छत, महाश्वेता पुनः आश्रमम् अगच्छत, ठीक। परेद्युः च, परेद्युः च और दूसरे दिन, प्रातः एव, प्रातः ही, उपसृतम माम मुझे त्याग कर, या मुझे, ठीक है, उस उपसृत माने पास जा करके, ठीक है, उपसृत माने पास जाना, तो उसके पास गए मुझ हुए मुझको।
ठीक है, उपसृत्य माम। माम माने मुझको, उपसृतम माने पास गए हुए, प्रातः माने प्रातः कालीन, परेद्युः माने दूसरे दिन। ध्रियमाणेषु एव, ध्रियमाणेषु एव, और ध्रियमाणेषु एव का मतलब क्या होता है? जीवित रहते हुए। ध्रियमाणेषु एव मतलब जीवित रहते हुए ही। भावत्सु माने आप लोगों के, अहम, अहम माने मैं, ईदृशीम माने ऐसी, अवस्था माने अवस्था का, अनुभवाम माने अनुभव करती हूँ। यानी कहने का मतलब यह है कि दूसरे दिन जब प्रातः काल ही उसके पास गए हुए मुझको, यानी मैं उसके पास गया, तो वो कहती क्या है, आप लोग मरे हुए के समान हो, मैं ऐसी अवस्था को अनुभव कर रही हूँ। ठीक है, वो क्या कहती है कि ध्रियमाणेषु एव, जीवित रहते हुए भवत्सु आप लोग, अहम माने मैं, ईदृशी माने ऐसी, अवस्था माने अवस्था का, अनुभवाम माने अनुभव करती हूँ। मतलब जीवित रहते हुए भी आप लोगों के मरे हुए के समान मैं अनुभव करती हूँ। इति उपालंभ माने हो, इति माने इस प्रकार, उपालंभ माने माने उलाहना देती हुई, शिकायत करती हुई, ठीक है, शिकवा करती हुई। तो उपालंभ माने माने उलाहना देती हुई, पर्याकुलया दृष्टया, पर्याकुलया दृष्टया माने व्याकुल दृष्टि से, पर्याकुलया दृष्टया व्याकुल दृष्टि से, सुचिरम माने बड़े लंबे समय तक, विलोकितवती, विलोकितवती माने देखती रही, विलोकितवती माने देखती रही, ठीक है, मतलब व्याकुल दृष्टि से बहुत समय तक देखती रही। तथा माने फिर, फिर क्या हुआ? तथा दृष्टश्च तया दुखितया देव्या आदिष्टमेव गमनाय आत्मानं मन्यमानः। तो तथा दृष्टश्च उस प्रकार से देखे जाने पर, ठीक है, उस प्रकार देखते हुए, तया माने उसके द्वारा, दुखितया देव्याः, दुखितया माने दुख के साथ, उसको उस प्रकार से, दुखितया माने दुख के साथ, यानी उसको दुखी देखा गया, मेरे द्वारा उसको दुखी देखा गया। तथा दृष्टश्च मतलब उस प्रकार से, तथा माने वैसे या उस प्रकार से, दृष्टस दृष्टश्च माने देखा गया, देखी गई, देख, देखते हुए, तया माने उसके द्वारा, दुखितया देव्या, देवी को दुखी, उस प्रकार से मैंने उनकी उनके द्वारा जब मुझे देखा गया तो मैंने उनको दुखी मान करके, आदिष्टम एव, आदेश दिया गया हो, मानो आदेश दिया गया हो। मतलब इस प्रकार उन्होंने दुखी मन से अपने दुखी नेत्रों से देखा कि आदिष्टम एवं मानो आदेश दिया गया हो, गमनाय माने जाने के लिए, आत्मानम माने स्वयं को, मन्यमाना माने मैंने मान लिया, ठीक है। दृष्टश्च तया दुखितया देव्या, मतलब दुखी देवी को उस प्रकार देखते हुए आदिष्टम एवं आदेश ही, गमनाय माने जाने के लिए, आत्मान माने अपने आप को, मन्यमाना माने मैंने मान लिया कि मुझे जाना है। अहम अनिवेद्यैव, अहम अनिवेद्यैव, अहम माने मैं, अनिवेद्यैव बिना निवेदन किए हुए ही, अनिवेद्यैव बिना निवेदन किए हुए ही, यानी बिना बताए हुए ही, मतलब इसका क्या अर्थ हुआ, अनिवेद्यैव बिना बताए हुए ही, देव्यै ही देवी के, देव पादमूलम बिना देवी, देवी माने देवी के द्वारा बिना बताए गए ही, यानी बिना मैंने बताए ही, देव पादमूलम हे देव, देव चन्द्रापीड के पादमूलम माने चरणों में, उपगतो अस्मि उपस्थित हो गया हूँ, चला आया हूँ। देव भवतः प्रथम आगमनाय, भवतः प्रथम आगमन समय एव आरूढ़वान मकर केतुनः ताम, आरूढ़वान मकर केतुनः ताम। तो भवतः देव भवतः, वो क्या कहने लगा, कहता है कि हे देव, भवतः माने आपके, हे राजकुमार, आपके प्रथम आगमन के समय ही, प्रथम आगमन समय एव, आपके प्रथम आगमन के समय ही आरूढ़वान माने क्या होता है, आरूढ़वान माने चढ़ गया या आरूढ़ हो गया या सवार हो गया। मकर केतुना माने कामदेव, ताम माने उस पर, मकर केतुना माने कामदेव और ताम माने उस पर सवार हो गया। इदानीम माने अब तो या इस समय तो, इदानीम तु माने इस समय तो, महांतम आयासम अनुभवति त्वद अर्थे, त्वत माने आपके, अर्थे माने लिए, अब आपके खातिर या आपके लिए, इदानीम तु इस समय तो, महांतम माने बड़े, आयासम माने दुख का, अनुभवत माने अनुभव करती है, त्वदर्थे माने आपके लिए, अब आपके लिए इस समय बड़े ही दुख का अनुभव करती है। कादम्बरी इदानीम तु महांतम आयासम अनुभवती त्वदर्थे, कादम्बरी डबल लिख गया है, ठीक है, डबल लिख गया है। तत् धैर्यम, तो अनुभव करती, तत् धैर्यम तब धैर्य का, अवलंब्य माने सहारा लेकर के, तत अवलंब तत धैर्यम अवलंब तब धैर्य का सहारा लेकर के गमनाय यत्नः क्रियताम। गमनाय माने चलने का, यत्नः क्रियताम माने प्रयत्न कीजिए। तो धैर्यम अवलंब धैर्य का सहारा लेकर के गमनाय माने चलने का, यत्न माने प्रयत्न कर, क्रियताम माने कीजिए, ठीक है? चलने का प्रयत्न आप कीजिए। इति इस प्रकार, इति आवेदयंतम केयूरकम चंद्रापीडः प्रति उवाच, इति आवेदयंतम। इस प्रकार निवेदन किए गए से चंद्रापीड ने कहा, ठीक है? इति माने इस प्रकार आवेदनतम माने निवेदन किए गए, केयूरकम माने केयूरक के द्वारा चंद्रापीडः प्रतिवाच चंद्रापीडः चंद्रापीड ने उत्तर दिया, केयूरक, हे केयूरक, सर्वम एव एतत् पत्रलेखया मयि आख्यातम। मयि, देखो मयि आख्यातम, ऐसे मयि आख्यातम से मय्याख्यातम हो जाता है, ठीक है? तो केयूरक, चंद्रापीड ने क्या कहा? केयूरक सर्वम एव एतत्, यह सब ही, सर्वम एव एतत् मतलब यह सब ही पत्रलेखा मयि आख्यातम, पत्रलेखा के द्वारा मई माने मुझको, आख्यातम माने बता दिया गया है। ये जो आप मुझको बता रहे हैं ना, हे केयूरक, तो सर्वम एतत्, सर्वमेव एतत् पत्रलेखया मयि आख्यातम, सभी मुझको पत्रलेखा के द्वारा बता दिया गया है। अधुना माने अब दिवस क्रम गम्ये, अब दिवस क्रम गम्ये, अब क्या है दिवस क्रम गम्ये, मतलब दिवस क्रम गम्ये का अर्थ क्या हुआ? दिवस माने दिन और क्रम गम्ये अध्वनि, अब बहुत दिनों में तय किए जाने वाले मार्ग का मैं क्या करूंगा, मतलब वो क्या कहते हैं, अधुना माने अब, दिवस क्रम गम्ये अध्वनि किम करोमि, अब मैं अब मैं बहुत दिनों में तय किए जाने वाले मार्ग का क्या मैं करूं। तो वो कहते हैं अधुना दिवस क्रम में, कई दिवसों में, क्रम गम्य कई दिवसों में, क्रम क्रम गम्य का मतलब होता है कई दिवसों में पहुंचने वाला मार्ग, कई दिवसों में चलकर के पहुंचने वाले अध्वनि माने दूरी, ठीक है, दिवस क्रम गम्य अध्वनि, बहुत दिनों तक में पहुंची जाने वाली दूरी, किम करो का मैं क्या करूं। तथाप माने फिर भी देवीम संभावयितुम प्रयतामहे, तथाप माने फिर भी देवीम संभावयितुम प्रयतामहे, फिर भी देवी राजकुमारी को देखने का प्रयत्न करेंगे। ठीक है, तथा माने फिर भी देवीम संभावयितुम माने प्रयत्न करेंगे, प्रयत्न प्रयत्न आमहे संभावयितुम माने देखने के लिए, देवी को मैं देखने का प्रयत्न करूंगा। संभावयितुम माने मिलना होता है या देखना होता है, ठीक है, मुलाकात जिसको बोलते हैं। तो क्या कहता तथा माने फिर भी देवीम संभावयितुम प्रया प्रयतामहे माने प्रयत्न करूंगा, आमहे माने मैं करूंगा, मैं प्रयत्न करूंगा फिर भी देवी को मिलने मिलने का। इति वदन ऐसा कह करके आदिदेश विश्रांतये केयूरकम, ऐसा कहते हैं केयूरक को विश्राम के लिए आदेश दिया है। ठीक है, इति वदन ऐसा कहते हुए आदिदेश माने आदेश दिया, विश्रांतये माने विश्राम करने का, केयूरकम माने केयूरक को, केयूरक को विश्राम करने के लिए आदेश दिया। अब इसके प्रश्नोत्तर देखिए। तो प्रस्तुत गद्यांश के लेखक का नाम बताना है, बाणभट्ट हैं और चन्द्रापीड कथा पुस्तक है। तत् धैर्यम अवलंब्य, तो धैर्य धारण करके, गमनाय माने चलने का, यत्नः क्रियता माने प्रयत्न करें। केयूरकः परेद्युः कस्या समीपम अगच्छत तो कादम्बर्याः समीपम अगच्छत। ध्रियमाणेषु एवं भवत्सु अहम ईदृशम अवस्थाम अनुभवामि, क्या कस्या उक्ति तो यह कादम्बर्याः उक्ति। मतलब उसने क्या कहा था कि जीते हुए भी मैं, आप लोग सभी ऐसी अवस्था में हैं कि मरे हुए का अनुभव कर रही हूँ। उपालंभ माने पर्याकुला दृष्टया सुचिरम विलोकितवती का का विलोकितवती तो कादम्बरी पर्याकुला दृष्टया सुचिरम विलोकितवती। फिर देखिए अत्रांतरे, अत्रांतरे माने इसके पश्चात भगवन तिग्मदीधिति, तिग्म दीधिति का अर्थ होता है सूर्य, यानी तिग्म माने तम, तम होता है, तम या अंधकार को खा लेने वाला, समाप्त कर लेने वाला, उसको क्या बोलते हैं? सूर्य बोलते हैं। यानी गर्म, तिग्म, तिक्त, तिक्त होता ना, तिग्म दीधिति, गर्म किरणों को धारण करने वाला सूर्य। संजहार करहस्त्रम, संजहार करहस्त्रम मतलब संजहार माने समेट लिया, करहस्त्रम माने कर सहस्त्रम है, ठीक है, कर सहस्त्रम, संजहार माने समेट लिया, कर सहस्त्रम माने हजारों करों से, कर और, और सूर्य के करों को क्या कहते हैं? सूर्य के करों को किरणें कहते हैं। तो हजारों किरणों से समेट लिया, मतलब ये है कि इसी बीच में क्या हुआ, भगवान सूर्य ने अपनी हजारों किरणों के समूह को समेट लिया, मतलब कि शाम हो गई। अत्रांतरे माने इसके मध्य में, इसी मध्य में या इसी बीच में, भगवान तिग्मदीदिति माने भगवान सूर्य ने, संजहार माने समेट लिया, कर सहस्त्रम माने अपने हज़ारों बाहों को समेट लिया। उदयगिरि शिखरम आरूढ़े भगवती चंद्रमसी। उदयगिरि शिखरम माने उदयाचल पर्वत पर आरूढ़े माने स्थित होने पर या चढ़े होने पर भगवती चंद्रमसी माने भगवान चंद्रमा के गमनम आत्मनः समुद्दिश्य एवं चिंतयामास। गमनः गमनः माने प्रस्थान को, गमनः माने प्रस्थान को, गमनम माने प्रस्थान को, आत्मानम माने अपने अपने प्रस्थान को समुद्देश्य माने लक्ष्य करके एवं माने इस प्रकार चिंतयामास माने इस प्रकार चिंतयामास माने सोचने लगा या चिंतन करने लगा। तातेन खलु स्वभुजात अवरोप्य मयि एव राज्यभारः समारोपिता। तातेन माने पिता ने, खलु माने निश्चय ही, स्वभुजात माने अपनी भुजा से, अवरोप्य माने उतार करके, मई एव माने मुझ पर ही, राज्य भार माने राज्य का भार, समारोपिता माने आरोपित कर दिया है। तातेन खलु पिता ने निश्चय ही स्वभुजात अवरोप्य अपनी भुजाओं से उतार करके, मयेव माने मुझ पर ही राज्य भार समारोपिता राज्य का भार आरोपित कर दिया है। तम अनाख्याय पदमपि निर्गंतुम न शक्यते। तम अनाख्याय, तम माने उनकी, अनाख्याय माने बिना कहे, तम माने उनके, अनाख्याय माने बिना कहे, पदमपि माने एक कदम भी, एक पद भी, निर्गंतुम न शक्यते निकल नहीं सकता। ठीक है, एक कदम भी निकल नहीं सकता। तम अनाख्याय उनके बिना कहे पर या उनके बिना आज्ञा के, पदमप माने एक पग भी निर्गंतुम न शक्यते निकल नहीं सकता। स्कंधवारो अपि मे अद्यापि न परापतति। स्कंधवारो अपि सैन्य शिविर भी, स्कंधवारः अपि माने सैन्य शिविर भी, मे माने मुझे, अद्याप माने आज भी, न परापतति, न परापतति माने लौटा नहीं है। ठीक है, सैन्य शिविर भी आज तक लौटा नहीं है। स्कंधवारः अपि मे, मेरा स्कंधवार मेरा सैन्य शिविर भी, मेरा सैन्य शिविर भी या मेरी सेना भी अभी तक लौटी नहीं है। न परातित माने परापतित माने लौटी नहीं है, पर आपतित माने लौटी नहीं है। किम कारणम व्यपदिश्य आत्मानं मोचयामि। किम कारणम माने कौन से कारण का व्यपदिश्य माने बहाना बना करके, ठीक है, व्यपदिश्य माने बहाना बना करके, आत्मानम माने अपने आप को, मोचयाम माने छुड़ाऊं। कथम वा मुंचंतु मा तातः अम्बा वा, कथम माने कैसे, मुंचंतु माने छोड़ेंगे, माम माने मुझको, तातः माने पिता, अम्बा माने माता, वा माने अथवा, अथवा कैसे मुझको मेरे माता पिता छोड़ेंगे।
माता पिता मुझको कैसे छोड़ें? सुहृत साध्ये अस्मिन अर्थे किम करोमि एकाकी। सुहृत साध्ये अस्मिन। तो सुहृत साध्य माने मित्र द्वारा करने वाले, अस्मिन माने इस, अर्थे माने कार्य को किम करो में एकाकी। मित्र के द्वारा किए जाने वाले इस कार्य को मैं अकेला कैसे करूँ? यानी मित्र होता सहायता करता। वैशंपायन अपि वैशंपायन भी असंनिहितः पार्श्वे में, असन्निहिता माने उपस्थित नहीं है, पार्श्वे में मेरे पास में, वो भी मेरे पास में उपस्थित नहीं है। इतिवम माने इस प्रकार ही, चिंतयता माने चिंतन करता हुआ सोचते हुए, एव माने ही, चिंतयत एव माने सोचते ही हुए ही, अस्य सा क्षपा क्षयम अगात। अस्य सा, अस्य माने इसकी, ठीक है, अस्य सा माने वो, क्षपा माने रात्रि, क्षयम अगात माने नष्ट हो गई या समाप्त हो गई, ठीक है। यह सब कुछ सोचते हुए भी वही वह रात उसकी समाप्त हो गई। प्रश्नोत्तर देखो, मूल ग्रंथ नाम पूछ रहा है, चंद्रापीड है, तो किस मूल ग्रंथ से उद्धृत? तो भैया चंद्रापीड कथा नहीं लिखेंगे, इसमें आंसर गलत है। देखो किस मूल ग्रंथ, मूल ग्रंथ पूछ रहा है तो कादम्बरी मूल ग्रंथ है इसका, ठीक है। और चंद्रापीड कथा तो केवल आपकी ये कहानी है इंटर के लिए, तो मूल ग्रंथ जब भी पूछे तो ये चंद्रापीड नहीं लिखिएगा, कादम्बरी लिखिएगा बाणभट्ट की। कम उद्देश्य चंद्रापीडा किम चिंतयामास, तो चंद्रापीडा आत्मनः उद्देश्य एवं चिंतयामास तातेन खलु स्वभुजात अवरोप्य मयि एव राज्यभारः समारोपितः। तो ये जो है आपको गद्यांश में मिलेंगे सारे उत्तर, ढूंढिएगा, जब आपको अनुवाद याद हो जाएगा तो सब ढूंढ लेंगे। किम कारणम व्यपदिश्य आत्मानं मोचयामि का अर्थ है कौन सा कारण ये बताकर या बहाना बनाकर अपने आप को छुड़ाऊं। तातेन में तृतीया विभक्ति एक वचन है, अवरोप्य का शाब्दिक अर्थ है उतार करके, ठीक है। देखो प्रातरेव किंवदंती शुश्राव, किंवदंती का मतलब जानते हो, जनश्रुति या कहावत जिसको बोलते हैं, शुश्राव माने सुनी। तो प्रातः ही चंद्रापीड ने क्या सुनी? एक कहावत सुनी। किंवदंती का मतलब होता है लोगों द्वारा कुछ कहा जा रहा है। एक कहावत सुनी, यथा किल दशपुरम यावत परागतः स्कंधवारः इति। क्या कहते हो सुना कि सेना शिविर दशमपुर नगर तक लौट आई है। कहां तक? दशमपुर नगर तक। यथा जैसे, शुश्राव माने यथा, शुश्राव माने सुना, यथा माने जैसे, किल माने निश्चय ही, दशमपुरम यावत दशमपुरम तक, परागता माने वापस लौट आई है, स्कंदवारा माने सेना, अपनी सेना कहां तक लौट आई है? दशमपुर तक। ताम च श्रुत्वा प्रहृष्ट चेताः, ताम च श्रुत्वा और उस ताम माने उसको, चा माने और, श्रुत्वा माने सुन करके, श्रुधात में कत्वा प्रत्यय लगा है तो श्रुत्वा माने सुन करके, प्रहृष्ट चेताः माने प्रसन्न चित वाला, प्रसन्न चित्त वाला कौन? चंद्रापीड ने केयूरकम अब्रवीत, केयूरक से कहा, केयूरक हे केयूरक, करतलवर्तिनीम सिद्धिम अवधारय। करतलवर्तिनी माने हाथ में आई हुई, सिद्धि माने सफलता, अवधारय माने समझो। अब करतलवर्तिनीम सिद्धिम अवधारय, हाथ में आई हुई सफलता समझो। प्राप्त वैशंपायन, प्राप्त हो गया है हमको वैशंपायन, अर्थात लौट आया है वैशंपायन, आ गया है वैशंपायन। तो इसका अर्थ बताइए, गद्यांशस्य पुस्तकम लेखकंच नाम लिखत, तो चंद्रापीड कथा और बाणभट्टः केयूरक करतलवर्तिनीम सिद्धिम अवधारय का रेखांकित अंश की व्याख्या करनी है, तो वही व्याख्या करो चाहे अनुवाद करो। केयूरक अब सफलता को हाथ में आई हुई समझो। कहा प्रातः किवदंती सुस्वाव, किसने प्रातःकाल लोगों के द्वारा कुछ सुना? तो चंद्रापीड ने सुना। स्कंदवारः कुत्र यावत परागतः दशमपुरम यावत परागतः, मतलब कहाँ तक आ गया है स्कंदवार? तो दशमपुर तक। चंद्रापीडः किम अब्रवीत, चंद्रापीडः अब्रवीत केयूरक करतलवर्तिनीम सिद्धिम अवधारय, हे केयूरक करतलवर्तिनीम सिद्धिम अवधारय प्राप्तः वैशंपायन। ठीक है, चलो आ, हाँ अभी दो स्टैंजा हैं, ये भी पढ़ लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ध्यान से पढ़िएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। स तु तद आकर्णे, स तु का मतलब था वह तो, तद आकर्ण माने ऐसा सुन करके क्या बोला, देव हे राजकुमार, किम अपरम मया अत्र स्थितेन साधनीयम, मेरे द्वारा यहाँ रहने से कौन सा दूसरा कर्तव्य सिद्ध हो रहा है। किम अपरम कौन सा दूसरा, मया माने मेरे, अत्र माने यहाँ, स्थितेन माने ठहरने से, साधनीयम माने सिद्ध हो रहा है। अरे मेरे ठहरने से यहाँ कौन सा क्या सिद्ध हो रहा, कौन सा कार्य सिद्ध हो रहा है? अकाल क्षमा देव्या कादम्बर्याः शरीर अवस्था। अकाल क्षमा, अकाल अक्षमा, अकाल अक्षमा, तो इसका मतलब क्या हुआ? अकाल अक्षमा का मतलब है कि देरी को सहने में असमर्थ है। अकाल अक्षमा, अकाल माने देरी को, अक्षमा माने असमर्थ है सहने में। देव्याः कादम्बर्याः, देवी कादम्बरी की शरीरावस्था, जो देवी कादम्बरी की शरीरावस्था है वो देरी को सहने में अक्षम है, असमर्थ है। सर्वो ही, सर्वो ही प्रत्याशया धार्यते, सर्वो ही प्रत्याशया, सर्वो ही माने सभी तो, प्रत्याशया माने आशा से ही, आशा से <clears throat> आशा से ही धार्यते माने प्राण धारण करते हैं, सभी तो आशा से ही प्राण धारण करते हैं। तत् माने इसलिए देव आगमनोत्सवः, देव के आगमन के उत्सव का आवेदयितुम माने मैं निवेदन कर, करने के लिए। देव आगमन उत्सवः, राजकुमार के आगमन के उत्सव का आवेदयितुम माने निवेदन करने के लिए, इदानीमेव माने इसी समय ही, इस समय ही, गमनाय अनुज्ञया, गमनाय अनुज्ञया माने जाने की आज्ञा से, प्रसादम क्रियमाणम इच्छामि, प्रसन्न करना चाहता हूँ, यानी आपसे अनुग्रहित होना चाहता हूँ, ठीक है। मतलब ये है कि तत् माने इसलिए देव आगमनो उत्सवम आवेदयितुम, देव के आगमन के उत्सव का मैं आवेदन करना चाहता हूँ, निवेदन करना चाह करना चाहता हूँ, ठीक है। इदानीमेव इसी समय ही गमन अनुज्ञा, जाने की अनुज्ञा, जाने का स्वीकार्य के जाने की आज्ञा से प्रसादम माने प्रसन्न करो, क्रियमाणा माने करने की, आप मुझको प्रसन्न करें, इच्छा माने इच्छा करता हूं कि आप मुझको प्रसन्न करें। कौन कह रहा है? केयूरक कह रहा है चंद्रापीड से। क्या कह रहा है कि अब मेरी इच्छा यह है कि आप गमन की आज्ञा से, यानी आप चलने के लिए तैयार हो जाइए और मैं प्रसन्न हो जाऊं। इति विजिज्ञपत, इति विजिज्ञपत मतलब ऐसा निवेदन किया। एवं विज्ञापिते केयूरकेण, एवं माने इस प्रकार, विज्ञापिते माने निवेदन करने पर, केयूरकेण माने केयूरक के द्वारा, केयूरक के द्वारा ऐसा निवेदन करने पर परितुष्टः चंद्रापीडा परिसंतुष्ट चंद्रापीड प्रत्युवाच माने बोला, साधु चिंतिमम, साधु चिंतितम, अच्छा सोचा, उत्तम सोचा, कस्य वा अपरस्य ईदृशी देश कालाज्ञता, कस्य माने किसकी, वा माने अथवा, अपरस्य माने दूसरे, और दूसरे अप, और दूसरे किसकी, ईदृशी माने ऐसी, देश कालज्ञता माने है देश काल की पहचान है, मतलब ऐसी और किसकी देश काल संबंधी जानकारी और किसको है, किसी को नहीं है। गम्यताम देव्याः प्राण संधारणाय, गम्यताम माने जाओ, उसको भेज रहे हैं केयूरक को चंद्रापीड, कह रहे हैं प्राण गम्यताम जाओ, देव्याः प्राण संधारणायाम, देवी कादंबरी के प्राणों को धारण कराने के लिए जाओ, ठीक है, प्राण संधारणाय देव्याः, देवी कादंबरी के प्राणों को धारण कराने के लिए जाओ। मद आगमन प्रत्ययार्थम च पत्रलेखा त्वयैव सह यातु देवी पादमूलम। <clears throat> मत माने मेरे, आगमन प्रत्ययार्थम, मेरे आगमन, अर्थात मेरे आगमन का प्रत्यय अर्थम विश्वास उत्पन्न करने के लिए, मई मत आगमनम मेरे आगमन के प्रत्ययार्थम माने विश्वास के लिए, चा पत्रलेखा और पत्रलेखा त्वयैव सह माने तुम्हारे ही साथ, त्वया एव सह तेरे ही साथ, या तुमाने जा रही है, जाएगी देवी पादमूलम देवी के चरणों में, या तुमाने जाए, आज्ञा दे रहा जाए, या तुमाने जाए, देवी पादमूलम देवी के चरणों में, इति उक्त्वा ऐसा कहकर के मेघनादम आहूय मेघनाद को बुला करके आदिदेश माने आदेश दिया। ठीक है, मेघनाद, हे मेघनाद, यस्याम, हे मेघनाद यस्याम जाओ, यस्याम भूमौ जिस भूमि पर, यस्याम माने जिस, यस्य माने जिसकी या जिस भूमि पर, यस्याम भूमौ जिस भूमि पर पत्र लेखा नयनाय, पत्र लेखा को नयनाय माने लाने के लिए, पूर्वम माने पहले, मया माने मेरे द्वारा, त्वम माने तुम, स्थापिता माने भेजे गए थे, यानी यस्याम भूमौ जिस भूमि पर पत्रलेखा नयनाय पत्रलेखा को लाने के लिए, पूर्वम माने पहले, मया माने मेरे द्वारा, तुम माने तुम, स्थापिता माने भेजे गए थे या स्थापित किए गए थे, ताम भूमि यावत उसी भूमि तक या उसी भूमि को पत्रलेखाम आदाय पत्रलेखा को लेकर के केयूरकेण सह केयूरक के साथ अग्रतः गच्छ आगे जाओ, अग्रतः गच्छ आगे जाओ। अहम अपि माने मैं भी, वैशंपायनम आलोक्य वैशंपायन को देख करके, अनुपदमेव, अनुपदमेव माने शीघ्र ही, अनुपदम एव माने शीघ्र ही, ते माने उसके, ते माने तुम्हारे, तुरंगमयी माने घोड़े से, परागतो अस्मि माने आ रहा हूँ, परागतो अस्मि माने आ रहा हूँ, तुम्हारे घोड़े से आ रहा हूँ। तो पुस्तक का नाम, लेखक का नाम चन्द्रापीड कथा बाणभट्ट हैं। सर्वो ही प्रत्याशया धार्यते, सभी लोग आशा के सहारे ही प्राण धारण करते हैं। कस्या शरीरावस्था अकालक्षमासीत तो कादम्बर्याः के प्रत्याशया धार्यते, सर्वे जना ही जनाः कस्य कस्याः प्राणसंधारणाय गम्यतां कादम्बर्याः। ठीक है, चलो अथ के बाद एक निर्गतायाम तक खत्म है। ठीक, यही वाला पढ़ना है और लास्ट है। अब आपको कादम्बरी यानी चंद्रापीड कथा नहीं पढ़नी है, अब आपको हम चंद्रापीड कथा के चरिचित्रण वगैरह बताएंगे। ठीक है, इसको पढ़ लो, बस समाप्त होती है। सत्तर परसेंट सिलेबस जो आपका दिया गया था कादम्बरी का वो समाप्त हो गया यहाँ से। इस गद्यांश को पढ़ने के बाद दस पार्ट में चन्द्रापीड कथा विभाजित है इस बार, तो आप दसों पार्ट प्लेलिस्ट से देख लीजिए और सबको प्लेलिस्ट ही शेयर कर दीजिए, ठीक है। जिसको भी शेयर करना प्लेलिस्ट शेयर करना, ताकि सब बच्चों को फुल फायदा मिले। और पेंसिल लो, हर एक मीनिंग को लिखा करो। अथ माने इसके पश्चात, चा माने और पत्रलेखाम आहुए, पत्रलेखा को बुला करके, पत्रलेखे, पत्रलेखे, हे पत्रलेखा, त्वयापि माने तुम्हारे द्वारा भी, यान्त्या, यान्त्या, और यान्त्या का मतलब है जाने के द्वारा, अध्वनि, अध्वनि माने दूरी या मार्ग, न मद विरह पीड़ा भवनीया, ना माने नहीं, मद माने मेरी, विरह पीड़ा माने विरह पीड़ा का ध्यान नहीं किया जाना चाहिए, भावनीय माने ध्यान करना, ठीक है। तो मद विरह पीड़ा भावनीया, मेरी, मेरी विरह पीड़ा का ध्यान नहीं किया जाना चाहिए, यानी तुम्हारे द्वारा भी मार्ग में जाते हुए मेरी विरह पीड़ा का ध्यान नहीं किया जाना चाहिए, ठीक है। त्वयापि यान्त्या, तुम्हारे द्वारा जाते हुए भी, अध्वनि माने दूरी यानी मार्ग में, ना माने नहीं, मद विरह मेरी विरह की पीड़ा, भावनीया माने अनुभव या ध्यान किया जाना चाहिए। न शरीर संस्कारे, न शरीर के संस्कार में अनादरः करणीया, अनादर करनी चाहिए, मतलब शरीर में भी, शरीर के संस्कार में, शरीर की सेवा करने में भी असावधानी अनादर नहीं करना है। न आहार वेला अतिक्रमणीया, न भोजन के समय का अतिक्रमण करना है। ना माने नहीं, आहार वेला माने भोजन के समय, अतिक्रमणीया माने उल्लंघन करना है। आपको भोजन के समय का भी उल्लंघन नहीं करना है। न येन केनचित अनुज्ञातेन, ना माने नहीं, येन केनचित जिस किसी, अज्ञातेन, अज्ञातेन अज्ञात मार्ग, पथा माने मार्ग से, यातव्यम माने जाना चाहिए, तुम्हें किसी अज्ञात मार्ग से भी नहीं जाना चाहिए। मम जीवितम अपि, मेरे जीवन भी, मेरा जीवन भी, तवैव हस्ते वर्तते, तुम्हारे ही हाथ में है। और उसका जीवन है कादम्बरी, और कादम्बरी को मिलाने वाली कौन है? पत्रलेखा है। तो पत्रलेखा को उस कादम्बरी के पास भेजते समय दे रहा है निर्देश कौन? चन्द्रापीड। तो कहता है मम जीवितम, मेरा जीवन कादम्बरी तुम्हारे ही हाथों में है। तत्नियतम त्वया आत्मा यत्नेन परिरक्षणीयः। तत्माने इसलिए, तत्माने तो या इसलिए या तब, नियतम त्वया आत्मा यत्नेन परिरक्षणीया, तो तुम्हारे द्वारा नियतम माने निश्चित ही तौर पर त्वया माने अपने, त्वया माने तुम्हें, तुम्हारे द्वारा आत्मा यत्नेन परिरक्षणीयाः। मतलब जब तब तुम्हारे द्वारा नियम एवं प्रयत्न पूर्वक अपनी रक्षा की जानी चाहिए। ठीक है, तत्नियतम माने निश्चित तौर पर कि त्वया माने तुम्हारे द्वारा आत्मा माने अपनी और यत्नेन माने पूर्वक रक्षणीय माने रक्षा की जानी चाहिए। इत्युक्त्वा माने ऐसा कहकर केयूरकम माने केयूरक पुनः पुनः तत् अवधान दानाय, तत् अवधान दानाय। अवधान माने क्या होता है? अवधान माने ध्यान, सावधान, ठीक है। तत् अवधान दानाय तुम्हारा ध्यान रखने के लिए। इति उक्त्वा माने ऐसा कह करके केयूरकम पुनः, केयूरक पुनः तव तद अवधानाय अवधान दानाय तुम्हारा ध्यान रखने के लिए, ठीक है, सावधान रहने के लिए संविधाय माने आदेश देकर के महाश्वेताम आश्रमम यावत महाश्वेता के आश्रम तक, महाश्वेता के आश्रम तक त्वयैव सह अनया मन मत नयन नयनाय, ठीक है, मत नयनाय आगंतव्यम इति आदिश्य विसर्जयत। ठीक, मतलब महाश्वेताम आश्रमम यावत महाश्वेता के आश्रम तक त्वयैव सह, तुम्हारे ही साथ, ठीक है, अनया मत नयनाय, अनया माने इसे मत नयनाय, मेरे मुझ, मत माने मुझको, नयनाय माने लेने के लिए, आगंतव्यम माने आना चाहिए, यानी महाश्वेता के आश्रम तक तुम्हें मुझको लेने के लिए आना चाहिए। इति आदेश विसर्जित, ऐसा आदेश दे करके विसर्जित माने विदा किया। और ऐसा कहकर मतलब केयूरक को पुनः उस पत्रलेखा के विषय में सावधान रहने के लिए आदेश देकर क्या कहा कि महाश्वेता के आश्रम तक तुम्हें मुझको लेने के लिए आना चाहिए भाई, ऐसा आदेश देकर विदा कर दिया सबको। ठीक है, तो अब इसके भी क्वेश्चन देख लो। और भैया आज से चन्द्रापीड कथा आपकी खत्म हो गई है, सत्तर परसेंट जो बची थी, तीस परसेंट पढ़ना ही नहीं है, आप तो मौज में हैं, है ना। तो अस्य गद्यांशस्य प्रणेता बाणभट्टः चन्द्रापीडः पत्रलेखाम आहूय किम अकथयत्, पढ़ लो यार, बहुत लंबा है, है ना, तो इसको आप पढ़ लेना, बता चुके ही हैं अर्थ। चलो अच्छा बता देते हैं, वरना आप कहेंगे इतना छोड़ दिया यार। चलो ठीक है, पत्रलेखा को बुला करके क्या कहा था चंद्रापीड ने? जो चंद्रापीड ने क्या क्या कहा था कि पत्रलेखा, तो यापि यांत्या अध्वनि न मद विरह पीड़ना भवनीय। मतलब आपको मार्ग में जाते हुए मेरी विरह की पीड़ा नहीं होनी चाहिए और शरीर संस्कार में अनादर नहीं करना चाहिए, आहार वेला का अतिक्रमण नहीं करना चाहिए और जिस किसी अज्ञात मार्ग से भी नहीं जाना चाहिए, क्योंकि मेरे, मेरा जीवन आपके हाथ में ही है। तत् नियतम त्वया आत्मना यत्नेन परिरक्षणीया, इसलिए आपको निश्चित तौर पे ही मेरे जीवन को यत्नपूर्वक रक्षा करनी चाहिए। फिर है महाश्वेता आश्रमम यावत त्वयैव सह अनया मत नयनाय आगंतव्यम। महाश्वेता के आश्रम तक मुझे लेने के लिए तुम्हारे साथ पत्रलेखा भी आएगी, ठीक है। और चंद्रापीडा केयूरकम किम आदिश्य विसर्जयत महाश्वेता आश्रमम यावत त्वयैव सह अनया मत नयनाय आगंतव्यम, ठीक है। अध्वनि शब्द का अर्थ है मार्ग, ओके। चलो, कैसा लगा? अब आज ही आप जाइए प्लेलिस्ट में और पूरी की पूरी प्लेलिस्ट पे शेयर का ऑप्शन है, मिलता है, जो थ्री डॉट पे आप क्लिक करेंगे तो शेयर का ऑप्शन मिलता है और वहां से आप शेयर कीजिएगा, ओके। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद जुड़ने के लिए। अब हम स्टार्ट करेंगे इसके चरित्र चित्रण और बाणभट्ट का जीवन परिचय, इसके बाद वो भी पूरा हो जाएगा, फिर मैं अभिज्ञान शाकुंतलम या फिर रघुवंशम में से कोई एक उठाता हूँ। चलिए ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद।